नमस्कार, मैं आपका दोस्त Amit Dhamtanvi. आज मैं आपको TVS Jupiter ZX 2021 के बारे में बताऊंगा। ये मेरे को लिए हुए हो गए 10 दिन। ये मैंने लिया है चेन्नई में। ओके, then मैं आपको बताऊंगा कि मैंने एक्टिवा क्यों नहीं लिया, क्योंकि सारे लोग Activa 6G का भी आया हुआ है वर्जन, तो सारे लोग Activa 6G लेते हैं। मैंने ये Jupiter ZX top model लिया है। ये मैंने क्यों लिया है, और ये मैंने अभी 8-10 दिन हो गए, 100-150 किलोमीटर मैंने इसको ड्राइव कर लिया है। तो इसके मैं प्रोस एंड कॉन्स सब आपको बता दूंगा, और एक्टिवा के बराबर में आप इसको कंसीडर भी कर सकते हो। ठीक है, तो मैं एक एक ज़्यादा डिटेल्स में तो नहीं बताऊंगा क्योंकि यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियोज़ हैं। बस मैं एक एज ए ऑनेस्ट यूज़र आपको बताऊंगा कि ये स्कूटर कैसा है, आप इसको ले सकते हैं कि नहीं ले सकते हैं, आप लेडीज़ के लिए ले रहे हैं या स्कूल गोइंग बॉयज़ के लिए या गर्ल्स के लिए ले रहे हैं, या फिर एक ओल्ड एज लेडीज़ या जेंट्स के लिए ले रहे हैं, या फिर हम जैसे मेरी एज जो अब 25 टू 30 के पर्सन के लिए ले रहे हैं, और किस हिसाब से कैसे सही रहेगा, अप्रोक्सीमेट एवरेज ये कितनी देता है, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। मैं डिटेल स्पेसिफिकेशन, वो लेंथ, हाइट, व्हील्स ये सब नहीं बताऊंगा क्योंकि ये सब कंपनी की वेबसाइट पे और सब जिग व्हील्स पे, गूगल्स पे सब मिल जाएगा। मैं जस्ट एक नॉर्मल जो अपना एक यूज़र होता है ना, एंड यूज़र, मैं उस तरीके से इसका आपको समझाने की और कुछ बताने की कोशिश करूँगा। ओवरऑल मुझे ये बिल्कुल अच्छा स्कूटर लगा। चलो मैं आपको इसको दिखाने की कोशिश करता हूँ इसके अपना फ्रंट कैमरे से या बैक कैमरे से क्लोजली व्यूज़, और मैं आपको साथ में बताता रहूँगा। ठीक है, ओके। हाँ तो दोस्तों, हम यहाँ के इसके ओडोमीटर से स्टार्ट करते हैं। इसको मैं स्विच ऑन कर देता हूँ। यहाँ पे आपको क्या-क्या मिलता है, ये इको और पावर का, और ये है पे इंजन का indication, digital meter, fuel, speed, time and this is trip. और ये फ्यूल का जो आपको मार्क्स यहाँ पे मिल जाता है। इसके बाद पासिंग लाइट्स का मिल जाता है यहाँ पे। यहाँ पे आ, आ, ये एलईडी टच, यहाँ पे इस पे एलईडी टच लिखा मिलेगा। यहाँ पे टीवीएस की बैजिंग मिल जाएगी। कलर में ये है colour star light blue colour मैंने चूज़ किया है, काफ़ी अच्छा कलर है, काफ़ी लोगों ने इसकी तारीफ़ भी की है। यहाँ पे आपको ऐसे स्पोक रिफ्लेक्टर यहाँ पे मिल जाएंगे। व्हील्स इसका एलॉय व्हील में मैंने चूज़ किया है, और ब्रेक इसके ड्रम ब्रेक हैं। ठीक है, यहाँ पे इसका जो इंडिकेटर है ये हेलोजन में आते हैं। ओके, then यहाँ पे, यहाँ पे मुझे ये अच्छा लगा। यहाँ पे आप, यहाँ पे ये देखो, यहाँ चार्जर का आपको मिल जाता है। मतलब आप कहीं लॉन्ग ड्राइव पे जा रहे हो या कहीं ऐसा गेम खेलने जा रहे हो, क्रिकेट वगैरह या फुटबॉल वगैरह, अपना फ़ोन यहाँ पे इजीली चार्ज कर लगा के इधर ड्रॉप कर सकते हो। काफ़ी अच्छा स्पेस है यहाँ पे। पर्स वगैरह जो भी आपका है लॉन्ग ड्राइव में, अगर आपकी बैक पॉकेट में पर्स है वो निकाल के यहाँ पे आप डाल सकते हो। ये आपको एक यहाँ पे हुक मिल जाता है। इसका मैक्सिमम वेट थ्री के जी। सेल्फ स्टार्ट, हॉर्न काफ़ी स्मूथ इसके वो हैं। उसके बाद इसका स्पेशली इसके जुपिटर के दो तीन वेरिएंट आते हैं। स्टैंडर्ड वेरिएंट, ये जेड एक्स वेरिएंट है। जेड एक्स वेरिएंट की मैं बात कर रहा हूँ, इसमें ड्यूल टोन कलर आता है। ये जैसे हम गाड़ियों में अगर हम डैशबोर्ड देखेंगे, इसकी भी क्वालिटी उससे थोड़ी सी डिफरेंट है। उसके बाद ग्रिपिंग भी अच्छी आती है। यहाँ पे ये देखो सेफ्टी लॉक भी आता है इधर, इसको अगर हम दबा देंगे तो कहीं हाइट वगैरह पे अगर हम खड़ा करते हैं तो उसके लिए ये सीट भी डुअल टोन कलर में आती है। यहाँ पे आपको मिल जाता है थ्री डी क्रोम में जेड एक्स मॉडल लिखा हुआ, लेडीज़ फुटरेस्ट। उसके बाद सबसे इसका जो मेन है, ये मेन जो स्टैंड होता है, साइड स्टैंड तो आता है, जो मेन स्टैंड आता है इसका बहुत इजी है लगाना, ठीक है। सिंपल सिंपल यहाँ पे प्लेस करो, ऐसे दबाओगे तो इजीली ये होल्ड हो जाता है। टैंक इसका सबको पता ही है कि बैक साइड में आता है। इंडिविजुअल को कोई भी सीट रखे, मतलब आदमी सामान रखा हो तो उतरने की ज़रूरत है नहीं, ठीक है। यहाँ पे साइलेंसर पे इसकी क्रोम की बैजिंग आ जाती है, C V T I B S six, okay. ये भी इनकी काफ़ी अच्छी क्वालिटीज़ हैं। काफ़ी अच्छा स्कूटर है, स्पेस भी काफ़ी अच्छा है इसमें। आप इजीली अगर पानी की बोतल एक इस साइड में एक उस साइड में दोनों रख सकते हैं। सिलेंडर भी ऐसे फ्लैट करके रखा जा सकता है। एक आपको हुक यहाँ पे मिल जाता है। इसकी वेट, मैक्सिमम वेट कैपेसिटी है फाइव के जी। अभी मैं आपको दिखाता हूँ सीट। सीट का सबसे बेस्ट इसका जो मेन फीचर है यहाँ पे आप देखिए, इस तरीके से मैं आपको दिखाऊंगा। जस्ट आपको कुछ नहीं करना है, इसको ऐसे कर देना, टक की आवाज़ आएगी और ये सीट हमारी यहीं से ओपन हो गई। मतलब इसमें ऑल इन वन जो है लॉक है। यहाँ पे आपको मिल जाती है एक टॉर्च। देर रात को अगर कभी ऐसे अंधेरे में कहीं आपको कुछ देखना पड़े डिग्गी में तो यहाँ पे आपको टॉर्च भी मिल जाती है। यहाँ पे एक और ओ बी डी ओ या इलेक्ट्रिसिटी का एक और सॉकेट यहाँ पे मिल, मिल जाता है जो एक्सटेंशन हम कर सकते हैं। बूट स्पेस भी इसका काफ़ी अच्छा है। इसमें 21 लीटर बोला गया है। उसके बाद इसको हम जैसे बंद करते हैं। दूसरी इसकी एक ख़ास बात, अगेन हम अभी हमने इसको लेफ़्ट में टर्न किया था तो जो इसका सीट ओपन हुआ था, सिंपली हम इसको अगर ऑयल वाला हमें खोलना है डिग्गी, तो इसको क्या करेंगे, जस्ट हल्का सा अंदर पुश करेंगे और सीधा राइट टर्न करेंगे, यहाँ पे ये ओपन हो गया। देन इसको हम प्रेस कर सकते हैं, बंद हो गया। इसका सबसे बेस्ट ये है कि आपकी डिग्गी में कभी कुछ भी है तो पेट्रोल अगर आपको भरवाना है तो सबसे बेस्ट इसका ये है कि आपको सीट से उतरने की ज़रूरत नहीं है। कभी-कभी ऐसा होता है कि सीट से आप उतरोगे तो कोई बात नहीं, कभी-कभी कुछ प्रीशियस जो सामान हमारी डिग्गी में कुछ रखा होता है, कुछ प्राइवेट चीज़ें रखी होती हैं, तो हमें फिर खोलना होता है, बंद करना होता है। सबसे अच्छी बात है इसमें पेट्रोल टैंक का जो ओपनर है वो बाहर दिया गया है। दूसरी बात अच्छी बात यह है कि आपको कि बाकी जो दूसरे स्कूटर्स में जैसे आता है ऑल इन वन लॉक, इस मॉडल में ये नहीं है। सीधा पहले यहाँ से ऐसे यहाँ घुमाते थे, लगाते थे, फिर वो सीट ओपन होती थी लेफ़्ट राइट करके, फिर ऊपर होता था। तो अभी कुछ नहीं है, सीधा आप यहाँ से सिंपल यहाँ से ऑपरेट कर सकते हो। Simple right push then right is for that fuel, without push turn left then seat will be open. ये मैंने आपको इसका सब दिखा दिया है। ओके, एक बार और इसका मैं राउंड ऐसे दिखा देता हूँ। कलर भी काफ़ी अच्छा है। अभी मैं आपको बताऊंगा कि मैंने जुपिटर क्यों लिया और एक्टिवा क्यों नहीं ली। इसका रीज़न कुछ ज़्यादा सा सॉलिड ऐसे मेरे पास रीज़न है भी नहीं, मुझे दोनों अच्छे लगते हैं। और ये मैंने जुपिटर मुझे पता नहीं क्यों अच्छा लगा, बस मैंने ले लिया और अभी मैं यूज़ करके बता रहा हूँ, ये बहुत बेस्ट है। और चलो मैं बताता हूँ ये मैंने क्यों लिया। हाँ तो दोस्तों, मैं ये जुपिटर मैंने क्यों लिया, मेन तो इसका प्राइस रीज़न है। मैंने एक्टिवा का और Jupiter Z X top model का Activa 6G का मैंने प्राइस कंपैरिजन किया था। जैसे कि मैंने ये इसको चेन्नई में लिया है, तो चेन्नई के ऑन रोड प्राइस में इसमें बहुत फ़र्क है। मेन रीज़न इसका ये भी है, जो हरियाणा में, राजस्थान में, यूपी में, वहाँ पे आरटीओ जो टैक्स है स्कूटर्स के लिए वो बहुत कम है, 2500 अप्रोक्सीमेट में सब आपका आरटीओ हो जाता है। यहाँ पे इसके लगे 7500, जो 5700 समथिंग तो इसका यहाँ पे रोड सेफ्टी और लाइफ सेफ्टी टैक्स कुछ महानगर का उन्होंने आरटीओ ने मुझे बताया कि वो लगता है। तो यहाँ पे काफ़ी, जैसे अगर हम मैं दिल्ली में या फिर गुड़गांव या फिर जींद या फिर करनाल की बात करूँ तो वहाँ पे इसका ऑन रोड प्राइस है seventy six seventy seventy five thousand, जबकि यहाँ पे इसका ऑन रोड प्राइस है एट्टी फाइव थाउजेंड। मतलब अगर सब टोटल मिला के एसेसरीज मिला के बात करोगे तो आप एट्टी फाइव थाउजेंड का पड़ता है। और एक्टिवा यहाँ पे पड़ रही थी नाइन्टी थ्री थाउजेंड की। तो मैं सोचा एक्टिवा में इसके फीचर्स सब मैंने देखे, मुझे सब बराबर ही लगा वन टेन सी सी में। तो मुझे मुझे लगा कि सेवन थाउजेंड देना कोई ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, तो इसलिए मैंने ये चूज़ किया। काफ़ी अच्छा स्कूटर है ये, मैंने अपनी वाइफ के लिए ख़रीदा है और काफ़ी स्मूथ चलता है, मैंने भी चला के देखा है। सिखाते सिखाते ये गिर भी गया, कुछ टूटा नहीं। सबसे बड़ी बात है इसका ये आगे जो है ना मेटल का है, ये मेटल की है, ये मेटल का है, ये फाइबर। अब मेनली जैसे गिरेगा तो ये गिरेगा, ये टूटेगा, ये सामने वाला, ये दोनों मेटल के हैं। तो अच्छा स्कूटर है, आप इसको कंसीडर कर सकते हैं एक्टिवा के बराबर में। वैसे भी एक्टिवा फर्स्ट सेलिंग है स्कूटर मार्केट में, जुपिटर सेकंड है। काफ़ी पुराने आते हैं जुपिटर के और इसके काफ़ी मॉडल आते हैं, Jupiter classic, standard, Z X with drum brake, with this disc brake, सब आते हैं। तो प्राइस थोड़ा ऊपर नीचे होता रहता है, आप कंसिडर कर सकते हैं। बेझिझक ब्लाइंडली आप इसको ख़रीद सकते हैं, कुछ ज़्यादा सा मुझे इसमें कमी नज़र आई नहीं। हाँ, लोग यूट्यूब पे मैंने रिव्यू देख रहा था मैं भी, तो बता रहे हैं कि आप if you are driving more than this hundred then power की इसमें कुछ कमी है। मुझे ज़्यादा ही पावर की कमी इसमें लगी नहीं और सब ठीक है, आप कंसीडर कर सकते हैं। एज ए एंड यूज़र मैंने आपको ये रिव्यू दिया है, कोई टेक्निकल स्पेसिफिकेशन मैंने ज़्यादा कुछ ऐसे दिखाई नहीं है, कंफ्यूज ना हो। अगर आप एक्टिवा को छोड़ के कुछ दूसरी स्कूटर पे जाना चाहते हैं तो you go for that Jupiter. Okay, thank you, bye bye.